अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम Class 8 Math और Class 8 Math की Exercise 2.9 को कंप्लीट सॉल्व करेंगे। तो आप वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आपको कंप्लीट एक्सरसाइज की समझ आ सके। तो चलिए एक्सरसाइज को सॉल्व करते हैं। इसमें हमने फैक्टराइज करना है, ठीक है। Exercise 2.9, ये हमने फार्मूला पढ़ा है a square plus two a b plus b square, ठीक है। इसको क्लोज करेंगे तो ये क्या आएगा, ये ए, ये दरमियान में जो ये जो प्लस है ये आएगा, और ये बी, ये इसका स्केयर बंद कर देंगे, ठीक है। इसी तरह से अगर यहाँ पे माइनस हो, ए स्केयर यहाँ पे प्लस है ना, अगर यहाँ पे माइनस हो, माइनस टू ए बी, ये ए और ये बी, ठीक है, प्लस बी स्केयर, ये बी ये ए, दरमियान में माइनस, इसको कैसे लिखेंगे, a minus b whole square, ठीक है। तो सारी एक्सरसाइज इन दो फार्मूलों से होनी है, ठीक है। इन दोनों को आपने याद रखना है। अगर टू के साथ प्लस हो तो दरमियान में प्लस आएगा, अगर टू के साथ माइनस हो तो दरमियान में माइनस आएगा, ठीक है। एक्सरसाइज का question number one, x square plus fourteen x plus forty nine, इसको हम कैसे लिखेंगे, ये एक्स का स्केयर बन रहा है, ठीक है, एक्स स्केयर दरमियान में प्लस, ये प्लस है ना, तो प्लस टू एक्स ये आ गया। ये बी का हमें नहीं पता, ये देखें फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन किसका स्केयर है, सेवन का स्केयर है ना, तो ये लिखेंगे सेवन स्केयर, तो ये जो बी है ये सेवन आ गया। ये देखें एक्स जो है ये एक जगह पे आ गया प्लस टू, एक जगह पे एक्स, बी की जगह पे सेवन, ये सेवन, ठीक है, बी की जगह पे सेवन, क्या लिखेंगे एक्स प्लस सेवन का स्केयर, ये एक्स दरमियान में प्लस सेवन इसका स्केयर, तो ये फार्मूला बन गया, ठीक है। इसका इस तरीके से इसको सॉल्व करना है। इसके बाद question number two, nine a square plus बारह ए बी प्लस चार b square. Nine a square को हम लिख सकते हैं थ्री ए होल स्केयर, ये दरमियान में प्लस, ठीक है, टू प्लस फोर बी का स्क्वायर, ये आएगा टू बी का स्क्वायर, ठीक है। ये ए की जगह पे क्या आ गया थ्री ए और बी की जगह पे क्या आ गया टू बी। ये फार्मूला कंप्लीट हो गया ना। ये देखें दो तीन छः, छः दो बारह, बारह ए बी, ठीक है, ये बन रहा है ना। इसको क्लोज कर देंगे, ये थ्री ए, ये दरमियान में ये जो टू के साथ प्लस है ये प्लस लिख लेंगे, ये टू बी, ये इसका स्क्वायर हो गया, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री, सोलह प्लस चौबीस ए प्लस नौ ए स्क्वायर। ये देखें सिक्सटीन फोर का स्क्वायर बन रहा है ना, कहेंगे फोर स्क्वायर प्लस, ये प्लस है ना तो plus two, nine A square, ये थ्री ए का स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। यहाँ पे ए क्या है फोर, बी क्या है थ्री ए। ये देखें ए की जगह पे क्या है फोर, ए की जगह पे फोर है और बी की जगह पे क्या है थ्री ए, ठीक है, बी की जगह पे थ्री ए, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर। इसी तरह से फोर प्लस थ्री ए का होल स्क्वायर, तो ये इसका आंसर आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर, पच्चीस x square plus eighty x y plus sixty four y square. पच्चीस पाँच का स्क्वायर है ना, पाँच एक्स का स्क्वायर आ गया plus two, sixty four y square, ये आएगा एट वाई का स्क्वायर, ठीक है। ये ए की जगह पे फाइव एक्स आ गया और बी की जगह पे एट वाई। इसको मल्टीप्लाई करें दो को पाँच से तो ये आ गया दस, दस को आठ से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया एट्टी एक्स वाई। इसको कंप्लीट करेंगे, ये फाइव एक्स, ये टू के साथ क्या है प्लस, तो प्लस लिखा है एट वाई होल स्क्वायर, तो ये इसका आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गया। अब है क्वेश्चन नंबर फाइव, A power four plus eighty four a square plus two fifty two. इसमें देखें ये जो क्वेश्चन दिए हुए ना, इसमें थोड़ी सी गलती है, ठीक है। अगर हम ए पावर फोर के साथ सेवन लिख दें तो ये कुछ सही हो जाता है। ये जो सेवन है ना, सेवन एटी फोर और टू फिफ्टी टू में से ये सेवन कॉमन आ गया, ठीक है। ये बच गया a power four plus eighty four को सेवन पे डिवाइड करेंगे तो ये आएगा बारह, a power two plus two fifty two को सेवन पे डिवाइड करें तो ये आएगा थर्टी सिक्स। ये देखें अगर सेवन को ए पावर फोर से मल्टीप्लाई करें तो ये सेवन ए पावर फोर बनेगा, सात को बारह से मल्टीप्लाई करें तो ये एटी फोर आएगा, सात को छत्तीस से मल्टीप्लाई करें तो ये टू फिफ्टी टू आएगा, ठीक है। इसकी हम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। ए पावर फोर है तो इसको लिख सकते हैं ए टू ए पावर टू इसका स्क्वायर प्लस टू, ये थर्टी सिक्स है, ये सिक्स का स्क्वायर, ठीक है। ये ए की जगह पे ए स्क्वायर आ गया, बी की जगह पे सिक्स, ठीक है। सेवन इसको लिखेंगे ए स्क्वायर दरमियान में प्लस सिक्स, ये होल स्क्वायर आ गया इसका, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, चार ए स्क्वायर प्लस एक सौ बीस ए प्लस नाइन हंड्रेड। इसमें भी देखें ये फोर कॉमन आ सकता है, चार, एक सौ बीस और नौ सौ, इसमें से चार कॉमन आ सकता है, ठीक है। ये आएगा ए पावर दो प्लस एक सौ बीस को चार पे डिवाइड करें तो ये आएगा तीस, ए नौ सौ डिवाइड चार तो ये आएगा दो सौ पच्चीस, ठीक है। यानी कि अगर फोर को ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई करें तो ये फोर ए स्क्वायर आएगा, फोर को थर्टी ए से मल्टीप्लाई करें तो ये एक सौ बीस ए आएगा, फिर चार को दो सौ पच्चीस से मल्टीप्लाई करें तो ये नौ सौ आएगा, ठीक है। इसको आगे हम सॉल्व करेंगे।
ए स्क्वायर इसको लिख सकते हैं ए का square plus two A B का हमें नहीं पता ना, तो ये रहने देंगे। अब दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस किसका स्क्वायर बनता है, पंद्रह को पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये दो सौ पच्चीस आएगा, यानी कि ये फिफ्टीन का स्क्वायर आएगा, ठीक है। तो ए की जगह पे आ गया ए, बी की जगह पे फिफ्टीन आ गया, ठीक है। फार्मूला क्लोज करेंगे, ए टू के साथ क्या है प्लस, और ये बी ये जो है फिफ्टीन है इसका स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हो गया। Question number seven, x square minus thirty four x plus two eighty nine. ये बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है। ये देखें एक्स का स्क्वायर है, ये लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस टू पहली टर्म दूसरी टर्म प्लस टू एटी नाइन किसका स्क्वायर बनता है, तो ये सेवनटीन का स्क्वायर आएगा। फर्स्ट टर्म क्या आएगी एक्स, सेकंड टर्म सेवनटीन, ठीक है। तो ये लिखेंगे एक जगह पे एक्स और टू के साथ माइनस है ना अब, तो ये माइनस आएगा, बी की जगह पे सेवनटीन, तो ये इसका स्क्वायर आ गया। तो ये क्वेश्चन नंबर सेवन कंप्लीट हो गया। इसके बाद है question number eight, forty nine x square minus eighty four x plus thirty six. ये देखें फोर्टी नाइन एक्स स्क्वायर, ये सेवन एक्स का स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। Seven x square minus two, first term का हमें नहीं पता, ये थर्टी सिक्स, ये सिक्स का स्क्वायर बन रहा है, ठीक है। फर्स्ट टर्म क्या आ गई सेवन एक्स, सेकंड टर्म सिक्स। अब इन तीनों को मल्टीप्लाई करें तो ये एट्टी फोर आना चाहिए। टू सेवन ज़ार फोर्टीन, फोर्टीन को सिक्स से मल्टीप्लाई किया, फोर्टीन मल्टीप्लाई सिक्स, तो ये आ गया एट्टी फोर, ठीक है। अब हम इसको क्लोज कर सकते हैं, सेवन एक्स टू के साथ माइनस है तो माइनस लिखा, सिक्स इसका होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर एट कंप्लीट हो गया। Question number nine, x square minus eighteen x y plus eighty one y square. ये देखें x का स्केयर बन रहा है, ठीक है, minus two first term second term plus second term का स्केयर, ये एटी वन वाई स्केयर है तो ये नाइन वाई का स्केयर बनेगा। ए की जगह पे क्या आ गया x, बी की जगह पे नाइन वाई, एक्स ये टू के साथ है। ये देखें टू एक्स नाइन वाई, इन तीनों को मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा eighteen x y, two nine ज़ार एटीन एक्स वाई, ठीक है। एक्स टू के साथ माइनस है तो माइनस नाइन वाई, तो ये इसका स्केयर आ गया। तो ये क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट हो गया। Question number ten, a power four minus छब्बीस a power two plus one sixty nine, a power four तो इसको हम लिखेंगे ए पावर टू इसका square minus two first term second term plus one sixty nine, तो ये थर्टीन का स्केयर आएगा। ए की जगह पे क्या आएगा ए स्केयर ये वाला, बी की जगह पे ये थर्टीन आएगा, ठीक है। दो टू और थर्टीन का मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा छब्बीस सात ए स्केयर, ठीक है। तो ये बन रहा है ना पीछे, तो ये बन रहा है, ठीक है। तो ये आएगा ए स्केयर टू के साथ माइनस थर्टीन, तो ये इसका स्केयर आ गया। तो ये क्वेश्चन नंबर टेन कंप्लीट हो गया। Question number eleven, two a square minus sixty four a plus पाँच सौ बारह, ठीक है। इसमें देखें टू कॉमन आ सकता है, ठीक है। ये टू सिक्सटी फोर और ये फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, ये तीनों क्या हैं टू पे डिवाइड हो सकते हैं, तो इसका मतलब है हम टू कॉमन ले सकते हैं। A square sixty four, sixty four को टू पे डिवाइड किया तो ये आ गया थर्टी टू ए, पाँच सौ बारह को टू पे डिवाइड किया तो ये आ गया two hundred fifty six है, टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स डिवाइड करके देख लें, टू टू ज़ार फोर, वन वन, टू फाइव ज़ार टेन, दो नीचे बारह, दो छः बारह, ठीक है। तो ये टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स आ गया, टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स। टू को टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो यही बनेगा पाँच सौ बारह। दो को बत्तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये चौंसठ आएगा, ठीक है। इस तरीके से इसको सॉल्व करना है। ए स्क्वायर, इसको लिखेंगे A power two minus two, first term A, second term यहाँ से बनाएंगे टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स है, तो ये सिक्सटीन का स्क्वायर आएगा, ठीक है। सिक्सटीन को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करें तो टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स आता है, सिक्सटीन का स्क्वायर। तो ये बी की जगह पे क्या आ गया सिक्सटीन, ए की जगह पे ए ही आ गया, ये वाला ए। इसको लिखेंगे ए टू के साथ माइनस, तो ये माइनस आएगा सिक्सटीन स्क्वायर, ठीक है। तो ये इसका आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन नंबर इलेवन कंप्लीट हो गया। सवाल नंबर बारह, one minus six A square B square C plus nine A power four B power four C square. इसको हम लिख सकते हैं वन का स्क्वायर, क्योंकि इसमें कुछ भी कॉमन नहीं आ सकता, ठीक है। वन का स्क्वायर क्या आता है, वन ही होता है, यानी कि वन को वन से मल्टीप्लाई करें तो वन ही आएगा। टू पहली वैल्यू फर्स्ट टर्म, ये second term plus nine A power four B power four C power two. इसको लिख सकते हैं three A square B square C इसका स्क्वायर, ठीक है। थ्री का स्क्वायर नाइन, ए पावर टू इसकी पावर टू, टू टू ज़ार फोर, ठीक है। इसी तरह से B power two power two, two two ज़ार four, B power four C power two. ये देखें फर्स्ट टर्म क्या आ गई वन, सेकंड टर्म ये आ गई three A square B square C. इसको हम लिखेंगे वन, टू के साथ क्या है माइनस, ये देखें टू को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो ये आएगा six A square B square C, ठीक है। वन टू के साथ माइनस है तो माइनस लिखा, three A square B square C ये वाला इसका स्क्वायर तो ये इसका स्केयर आ गया। तो ये क्वेश्चन नंबर बारह कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर तेरह, four x power four plus बीस x power three y z plus पच्चीस x square y square z square. इसमें देखें ये एक्स स्क्वेयर कॉमन आ सकता है, x power four, x power three, x power two, तो ये एक्स स्क्वेयर कॉमन आ सकता है, ठीक है, और कुछ भी कॉमन नहीं आ सकता। बाकी बच गया फोर एक्स स्क्वेयर प्लस बीस एक्स वाई जेड, ठीक है, एक्स स्क्वेयर कॉमन आ गया ना इसमें से, प्लस पच्चीस एक्स स्क्वेयर कॉमन आ गया, ये बच गया वाई स्क्वेयर जेड स्क्वेयर। इसको लिखेंगे फोर एक्स स्क्वेयर, इसको लिख सकते हैं टू एक्स का square plus two first term second term plus ये पच्चीस वाई स्क्वेयर जेड स्क्वेयर, इसको लिख सकते हैं पाँच वाई जेड इसका स्क्वेयर। ये ए की जगह पे टू एक्स आ गया, बी की जगह पे फाइव वाई जेड, ठीक है, ये आ गया एक्स स्क्वेयर, इसको लिख सकते हैं टू एक्स, टू के साथ क्या है प्लस। अब ये देखें इसको मल्टीप्लाई करने से ये चीज़ बन रही है कि नहीं, दो दो चार, चार पाँच बीस, x y z, x y z, ठीक है। तो ये आ गया टू एक्स, टू के साथ प्लस तो प्लस फाइव वाई जेड इसका स्क्वेयर, तो ये इसका आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्टीन कंप्लीट हो गया। Question number fourteen, nine over sixteen x square plus x y plus four over nine y square. Nine over sixteen x square, इसको हम लिखेंगे, ये नाइन जो है ये थ्री का स्क्वेयर है, ये सिक्सटीन फोर का स्क्वेयर है, थ्री ओवर फोर एक्स इसका स्क्वेयर, ठीक है। ये देखें थ्री का स्क्वेयर नाइन, फोर का square sixteen, x square plus two first term second term plus four over nine y square. तो ये जो फोर है ये टू का स्क्वेयर है, नाइन थ्री का स्क्वेयर वाई, इसको लिखेंगे two over three y whole square. ये ए की जगह पे क्या आ गया थ्री ओवर फोर एक्स, बी की जगह पे टू ओवर थ्री वाई। ये देखें थ्री से थ्री कैंसिल, टू टू ज़ार फोर, फोर से फोर कैंसिल, एक्स वाई बच गया, ये प्लस एक्स वाई, ठीक है, यही चीज़ बन रही है ना। तो इसको लिखेंगे थ्री ओवर फोर एक्स टू के साथ plus two over three y whole square आ गया इसका। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कंप्लीट हो गया। Question number fifteen, forty nine over sixty four x power two minus two x y plus sixty four over forty nine y square. इसको लिखेंगे सेवन, फोर्टी नाइन जो है ये सेवन का स्केयर है, सिक्सटी फोर एट का स्केयर है, इसको लिखेंगे सेवन ओवर एट एक्स का होल स्केयर। ये दरमियान में माइनस तो minus two, first term second term plus sixty four जो है ये एट का स्केयर है, फोर्टी नाइन सेवन का स्केयर वाई होल स्केयर, ठीक है। सेवन ओवर एट एक्स, ए की जगह पे सेवन ओवर एट एक्स आ गया, बी की जगह पे एट ओवर सेवन आ गया वाई। ये देखें एट के साथ एट कैंसिल, सेवन के साथ सेवन, तो ये बच गया माइनस टू एक्स वाई, ठीक है। ये वाला इसको क्लोज कर देंगे, सेवन ओवर एट एक्स टू के साथ minus eight over seven y whole square. तो ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कंप्लीट हो गया। Question number sixteen, a square over b square into x square minus two a c over b d into x y plus c square over d square into y square. A square b square x square, इसको लिखेंगे a over b x whole square, ठीक है। ये देखें दरमियान में माइनस है तो minus two, first term second term plus c square d square y square, ये लिखेंगे c over d y whole square. A की जगह पे क्या आ गया a over b into x, B की जगह पे c over d into y. ये देखें two a c over b d, ठीक है, two a c over b d into x y x y, ठीक है। अब ये देखें a over b x टू के साथ minus c over d y whole square आ गया इसका। तो ये क्वेश्चन नंबर 16 कंप्लीट हो गया। Question number 17, sixteen x power six minus sixteen x power five plus four x power four. इसमें x power six, x power five, x power four, तो एक्स पावर फोर कॉमन आ सकता है ना, सिक्सटीन सिक्सटीन फोर, तो ये फोर भी कॉमन आएगा, four x power four common आ गया, ठीक है। यहाँ बच गया four four sixteen, four x power two minus four x, ये four x power four common आ गया, यहाँ पे प्लस वन बाकी बच गया। फोर एक्स पावर फोर को फोर एक्स पावर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिक्सटीन एक्स पावर सिक्स बनेगा। फोर एक्स पावर फोर को माइनस फोर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा minus sixteen x power five. इसी तरह से फोर एक्स पावर फोर को वन से मल्टीप्लाई करें तो ये फोर एक्स पावर फोर आएगा। ये आएगा four x power four as it is, इसको आगे सॉल्व कर लेंगे। फोर एक्स स्क्वायर है तो इसको लिख सकते हैं टू एक्स का स्क्वायर, दरमियान में माइनस, ये देखें टू, ए की जगह पे टू एक्स है, बी वन का स्क्वायर क्या आएगा, वन ही आएगा, तो ये बी की जगह पे वन आ गया। टू एक्स का स्क्वायर फोर एक्स स्क्वायर आता है, टू टू ज़ार फोर, फोर को वन से मल्टीप्लाई किया तो फोर ही आ गया, माइनस फोर एक्स, वन का स्क्वायर वन, ठीक है। फोर एक्स पावर फोर, ये टू एक्स, टू के साथ माइनस तो माइनस आएगा one, two x minus one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कंप्लीट हो गया। Question number eighteen, a power four b power four x square minus two a square b square c square d square x y plus c square c power four d power four y square, c power four D power four Y square, ठीक है। इसको लिखेंगे ये A power four B power four X power two, तो इसको लिखेंगे A power two B power two X whole square, two two ज़ार फोर, टू टू ज़ार फोर एक्स पावर टू, ठीक है। टू ए बी ये C power four D power four Y power two, इसको लिख सकते हैं C power two D power two Y इसका स्केयर, ठीक है। ये सी पावर टू जो है इसका स्केयर सी पावर फोर हो गया, डी पावर टू इसका स्केयर डी पावर फोर, वाई का स्केयर वाई स्केयर, ठीक है। ए की जगह पे ये आ गया A square B square X, A square B square X, B की जगह पे C power two D power two Y, C square D square Y, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करें तो यही बनेगा minus two A square B square C square D square X Y, ठीक है। इसको जब क्लोज करेंगे ये आएगा A square B square X, two के साथ माइनस तो यहाँ पे minus C square D square Y इसका होल स्केयर, ठीक है। तो ये इसका आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन नंबर 18 कंप्लीट हो गया और इसी के साथ Exercise 2.9 भी कंप्लीट हो गई। और अगर आपको इसमें कोई डाउट हो तो आप लाजमी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। And thanks for watching this video. खुदा हाफिज़।